हेलो दोस्तों, We care pharmacy YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं ultracet tablet के बारे में। दोस्तों, ultracet tablet जिसका इस्तेमाल दर्द को कम करने के लिए किया जाता है और जो ट्रामा इंजरी या बहुत सारी एक्सीडेंटल इंजरी वगैरह में ज़्यादा दर्द होने की वजह से इस टेबलेट को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। लेकिन इस टेबलेट का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ किया जाता है। बहुत सारे लोग इसको नशे के रूप में इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उनको बहुत सारे दुष्परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि इसका यूज़ क्या है, क्या-क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, कैसी इसकी हमें एक रिकमेंडेड डोज लेनी चाहिए और किन केसेस में हमें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो ultracet tablet, ultracet tablet के अंदर आपको दो कंटेंट देखने को मिलते हैं। एक है tramadol जो कि मेजर कंटेंट है और दूसरा है acetaminophen. दोस्तों, acetaminophen को हम पैरासीटामोल के नाम से भी जानते हैं। तो पैरासीटामोल और acetaminophen एक ही साल्ट है। तो tramadol जो कि इसके अंदर सैंतीस एम जी डाला गया है और acetaminophen जो कि तीन सौ पच्चीस एम जी डाला गया है पर टेबलेट के अंदर। पैरासीटामोल की एक स्टैंडर्ड रेंज है जो कि थ्री टू फाइव एम जी जो कि एक एडल्ट में दी जाती है और tramadol सैंतीस एम जी। तो कुछ लोग पूछते हैं कि सर हमें ये बताइए कि tramadol ज़्यादा सेफ है या ultracet. देखिए दोस्तों, अगर आप पेन के हिसाब से देखेंगे तो पेन जल्दी आपको ultracet पेन में रिलीव करेगा, क्योंकि उसके अंदर दो एनाल्जेसिक डाले गए हैं, एक अपोइड एनाल्जेसिक है और एक मेजर एनाल्जेसिक जिस पैरासीटामोल जिसका इस्तेमाल किया जाता है। दोनों के कॉम्बिनेशन की वजह से वो दर्द पर जल्दी आराम करती है और इसमें tramadol की क्वांटिटी प्लेन tramadol से कम है। प्लेन tramadol में आपको क्वांटिटी पचास एम जी मिलेगी, इसमें आपको सैंतीस एम जी मिलेगी, जिसकी वजह से ये आपको कम अब्यूज़ या कम साइड इफ़ेक्ट कॉज करेगी। तो बात करते हैं इसकी डोजेज़ हमें कैसे लेनी चाहिए, इसके बारे में जान लेते हैं। तो अगर आप tramadol की डोजेज़ ले रहे हैं तो बहुत सारे डॉक्टर आपको इसकी बीडी डोज यानी दिन में दो बार इस्तेमाल करने को कहते हैं आपके सीवियर केसेस में। लेकिन दोस्तों, एक स्टडी ऐसी है कि पाँच दिन से ऊपर अगर आप tramadol का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी हैबिट फॉर्म हो सकती है, आपको आदत पड़ सकती है। तो कभी भी अगर आप tramadol ले रहे हैं हमेशा डॉक्टर की निगरानी में लें, डॉक्टर से पूछ कर ही ले, खुद से tramadol बिल्कुल भी ना ले, क्योंकि बाद में आपको हैबिट फॉर्म हो सकती है। किसी केसेस में अगर आपको tramadol की हैबिट फॉर्म हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, इस वीडियो में हम आपको बता देते थे। दोस्तों, सबसे पहले आपको किसी अच्छे डॉक्टर से मिलना चाहिए जो आपको बताएगा कि tramadol addiction से छुटकारा पाने के लिए आपको क्या करना होगा। दूसरा, आप किसी डी एडिक्टिव या रिहेब सेंटर ज्वाइन कर सकते हैं जो आपको नशा छुटवाने में मदद करेंगे। कुछ होम रेमेडीज़ भी हो सकती हैं जो मददगार हैं tramadol के नशे को छुड़वाने के लिए, जिसके ऊपर मैं कोई स्पेशल वीडियो बना दूंगा। अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप comment सेक्शन में हमें comment करके बता सकते हैं। अब बात करते हैं अच्छे से tramadol है क्या। दोस्तों, tramadol एक ओपिऑइड एनाल्जेसिक है, यानी ओपियम कैटेगरी की, जो कि नारकोटिक कैटेगरी में आता है। अगर आपको दोस्तों इसकी हैबिट हो जाए तो आपको इसको छोड़ने में बहुत सारा एफर्ट लग सकते हैं और बहुत सारे केसेस में आपको tramadol छोड़ना भारी हो सकता है। तो tramadol अगर आपको लत लग जाए तो आपके लिए बुरी साबित हो सकती है। अगर tramadol की आपको लत है तो आपको किसी डॉक्टर से मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये लत बाद में आपको ऐसी हो सकती है कि आप दिन की एक एक स्ट्रिप लोग नशे में इसका इस्तेमाल करते हैं। तो बात करते हैं कि tramadol अगर आपको किसी इंजरी में कोई डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है तो कितनी सेफ है। दोस्तों, tramadol बहुत अच्छी सेफ़ है अगर आपको कोई डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है और आपको ट्रामा इंजरी है और आप इसे नशे के रूप में इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि ये इतनी जल्दी भी हैबिट फॉर्म नहीं करती। आप अगर इसको पेन के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं, पेन किलर के रूप में, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। किन किन केसेस में इसका इस्तेमाल नहीं करना है ये मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। दोस्तों, अगर आपको लीवर डिजीज़ या किडनी डिजीज़ है तो इस टेबलेट का इस्तेमाल ना करें, खुद से बिल्कुल भी ना करें। अपने डॉक्टर को अपनी इंजरी के बारे में बता दें, क्योंकि ये लीवर और किडनी पर इफेक्ट डाल सकती है। अगर आप प्रेगनेंसी है, कोई औरत अगर प्रेग्नेंट औरत है और उसे tramadol लेनी है तो अपने डॉक्टर की सलाह से लें, क्योंकि tramadol रेकमेंड नहीं की जाती है प्रेगनेंसी में। और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान भी आप tramadol का इस्तेमाल ना करें या ultracet tablet का इस्तेमाल ना करें। तो दोस्तों, ये था ultracet tablet के बारे में रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव तो comment सेक्शन में बताएं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।